ओम शांति। आज बाबा के 15 October 2020 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज हम सबके लिए बहुत ही विशेष सतगुरुवार का दिन, वरदान बांटने का, वरदान लेने का दिन है। वरदानी मूर्त बन आज हमें सबको वरदान बांटने हैं। ये वरदान देने का सुख बांटने के बाद अनुभव होता है। जो भी आत्मा आज आपको मिले, जिसे भी आप स्थूल नेत्रों से देखें या मन के नेत्रों से देखें, उसको उसके अनुसार ज़रूर संकल्पों से वरदान दें। आप सदा प्रसन्न रहें, स्वस्थ रहें, सदा आनंदित रहें। स्वयं भी बाबा से वरदान लेंगे आज हम कि मैं जागती ज्योत हूँ। जागती ज्योत किस लिए है? कि हमें पहले स्वयं की ज्योति को जगाना है। आज की मुरली में बाबा ने हम सब के लिए ये बहुत सुंदर वरदान दिया है कि आप सब संसार को रोशन करने वाली ज्योति हो, तो आपको पहले स्वयं की ज्योत जगा कर रखनी है। उसके लिए अपना महत्व समझना है, अपने कर्तव्य का महत्व समझना है, बीती बातों को बिंदु लगा देना है। इसके लिए आपको अभ्यास करना होगा। अभी अभी कर्म योगी, अभी अभी कर्मातीत। ध्यान से समझेंगे इस बात को। जब हम कर्म कर रहे हैं तो वो केवल कर्म नहीं, कर्म में बाबा की याद होनी चाहिए। हमें लगे कि मैं आत्मा परमधाम से अवतरित हुई हूँ, ये श्रेष्ठ कर्म करने के लिए मैं कर्म योगी हूँ। और अभी अभी कर्म से अतीत हो गए, अच्छे बुरे के प्रभाव से भी परे हो गए। जब बाबा ने कहा आप ऐसा अभ्यास करो, तब आप स्व कल्याण, विश्व कल्याण कर सकते हो। हम सबके ऊपर ये जिम्मेवारी है कि हम विश्व कल्याण करें और उससे पहले स्वयं का कल्याण करें। और स्वयं का कल्याण इसी बात में है कि हम प्रैक्टिस करेंगे। कौन सी प्रैक्टिस? अभी अभी कर्म योगी, अभी अभी कर्मातीत। साथ ही बाबा ने बहुत सुंदर बात समझाई कि सेवा में ढीलापन आने का कारण क्या है। बाबा ने कहा सेवा में ढीलापन इसलिए आता है कि बच्चे देह अभिमान में रहते हैं, आपस में मत नहीं मिलती है, एक दूसरे की बातों को काट देते हैं, अस्वीकार करते हैं। बाबा ने समझाया कि बच्चों को कभी भी सर्विस में आनाकानी नहीं करनी है। देह अभिमान के कारण इस तरह के संस्कार इमर्ज होते हैं, रोना, रूसना, सेवा में आनाकानी करना। बाबा ने कहा ये सेवा ईश्वरीय सेवा है, तो बच्चों को कभी भी आनाकानी नहीं करनी है। जैसे मिलिट्री में जो लोग होते हैं उन्हें जो आदेश मिलता है उन्हें पालन करना होता है। तो आज बाबा ने कहा कि आप बच्चों को भी बाबा के इशारे पर हाजिर हो जाना है। आपसी मतभेद के कारण कभी भी सर्विस नहीं छोड़नी है। रोना रूसना ये सब आसुरी संस्कार हैं। पहले इन्हें पहचानना है कि मेरा ये संस्कार अच्छा नहीं है, और बाबा की याद से, देही अभिमानी स्थिति से हमें इन पुराने संस्कारों को स्वाहा करना है। आज बाबा को हम वायदा देंगे, बाबा आपकी सेवा के लिए मैं सदा तत्पर हूँ, आप मुझे जो आज्ञा देंगे मैं उसे करने के लिए तैयार हूँ। बाबा ने कहा अपने को आत्मा समझ बाप को याद करने से आप में स्वतः ही बदलाव आता जाएगा, पुराने संस्कार समाप्त हो जाएंगे। आज पूरा दिन हम वरदान लेंगे, सबको वरदान बांटेंगे, याद करेंगे मैं सदा जागती ज्योत हूँ। जिनसे भी मैं मिलूं उनकी ज्योत भी मुझे जगानी है और बीती बातों को बिंदु लगा देना है। अब हम सुनते हैं आज के मधुर महावाक्य आदरणीय राजयोगिनी बड़े दीदी से, सरला दीदी जी।
ओम शांति। Good morning. आज सतगुरुवार, सत्य प्यारे शिव बाबा आकर सतगुरुवार के दिन हमें सत्य ज्ञान दे, हमें दुआएं दे, इतना श्रेष्ठ जीवन बना देते जो हम मनुष्य देवता बन जाते। सतगुरु की दुआएं सदा हमारे साथ हैं। आज के दिन प्यारे बाबा को विशेष भोग लगाते हैं, क्योंकि अन्न का मन पर प्रभाव है। जितना बाबा की याद में भोजन बनाकर बाबा को स्वीकार कराएंगे, वो भोजन शक्तिशाली बन जाएगा। तो आज हम सुनते हैं पंद्रह दस बीस के मधुर महावाक्य साकार बाप दादा के। बाबा कहते, मीठे बच्चे, नाजुकपना छोड़, देह अभिमान छोड़ो, रूठना रोना ये सब आश्रित संस्कार तुम बच्चों में नहीं होने चाहिए। दुख सुख मान अपमान सब सहन करना है। प्रश्न है, सर्विस में ढीलापन आने का मुख्य कारण क्या है? जब देह अभिमान के कारण एक दो को खामियां देखते हैं, मन एक दो की कमी कमजोरी देखते हैं, तब सर्विस में ढीलापन आता है।
आपस में अनबनी होना भी देह अभिमान है। मैं फलाने के साथ नहीं चल सकता, मैं यहाँ नहीं रह सकता, ये सब नाजुकपना है। ये बोल मुख से निकालना माना कांटे बनना, एक दूसरे को दुख देना, ना फरमान वरदार बनना, माना कि आज्ञा का पालन नहीं करना। बाबा कहते बच्चे तुम रूहानी मिलिट्री हो, इसलिए बाप, बाप का ऑर्डर हुआ तो फौरन हाजिर होना चाहिए। कोई भी बात में आनाकानी मत करो, क्योंकि बाबा हमें बहुत ऊंचा बनाना चाहते हैं, हमें सेवा में मददगार बनाना चाहते हैं। इसलिए हमें बाबा की कभी भी सेवा का मौका चांस नहीं गंवाना नहीं चाहिए। और अपना संस्कार इतना देवता स्वरूप हो जो आपस में बहुत प्यार से रहें, एक दूसरे को सम्मान देकर चलें। ओम शांति। रूहानी बाप बैठ रूहानी बच्चों को समझाते हैं। बच्चों को पहले पहले ये शिक्षा मिलती है कि अपने को आत्मा निश्चय करो, देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो। हम आत्मा हैं, देह अभिमानी बने तभी बाप को याद कर सकेंगे। माना आत्मिक स्वरूप में टिक कर बाप को याद कर सकते हैं। वह है अज्ञान काल, ये है ज्ञान काल। अज्ञान काल में तो हम देहधारियों को याद करते आए, जहाँ बाबा कहते अपने को आत्मा समझ मुझ बाप को याद करो। ज्ञान तो सारे कलम में एक ही बार बाप आकर देते हैं, क्योंकि वो है सर्व का सदगति दाता और वो है निराकार, अर्थात उनका कोई शारीरिक आकार नहीं है। जिसको मनुष्य का आकार है उसको भगवान नहीं कह सकते। शिव बाबा तो निराकार है, देहधारी को भगवान नहीं कह सकते। आप सब आत्माएं भी निराकारी हो। बाप को याद करेंगे तो जन्म जन्मांतर के पाप भस्म होंगे। अब आप कहते मीठे बच्चे तुम्हें वापस घर चलना है, तो घर चलने के लिए आत्मा को पावन बनना है और बाप को याद करना है, और कोई उपाय है ही नहीं। आत्मा ही पतित, आत्मा ही पावन बनती है। तो बाबा ने समझाया कि सतयुग में तो पावन आत्माएं हैं, पतित आत्मा फिर राम रावण राज्य में होती, उसको कहा जाता है निर्वाण धाम। शांति धाम को निर्वाण धाम, सतयुग त्रेता में पावन आत्माएं, फिर द्वापर से पतित आत्माएं।
फिर बाबा कहते, बच्चे, मैं तुम्हें ज्ञान दे रहा हूँ पति से पावन होने का। ये सिर्फ मैं ही देता हूँ, जो फिर ये ज्ञान भी प्रायलोप हो जाता है। जब हम आत्माएं देवता बन जाती हैं तो ये ज्ञान भी प्रायलोप हो जाता है और बाप भी शांति धाम बैठ जाते हैं। बाप को ही आकर सुनाना पड़ता है। बाबा कहते, तुम मेरे द्वारा ही पति से पावन बन सकते हो, क्योंकि पावन दुनिया तो ज़रूर बननी ही है, ये तो निश्चित है। पावन दुनिया ज़रूर बननी है, लेकिन उसमें जाने के लिए हमें पावन बनना है। तो बाबा कहते मेरे द्वारा ही बन सकते हो, मैं तो बच्चों को ही आकर राजयोग सिखाता हूँ। साथ साथ दैवी गुण भी ज़रूर धारण करने हैं। रूठना रोना ये सब आसुरी स्वभाव है। बाबा कहते दुख सुख मान अपमान सब बच्चों को सहन करना है, क्योंकि दुख सुख जब मान अपमान ये हमारे पिछले कर्मों का खाता है, उसे चुकतू करना है, सहन करना है। ये नाजुकपना है। मैं फलाने स्थान पर नहीं रह सकता, ये भी नाजुकपना है। इसका स्वभाव ऐसा है, ये ऐसा है, ये वैसा, ये कुछ भी साथ चलने का नहीं है। ऐसा स्वभाव संस्कार हमारे साथ चलने का नहीं है। मुख से सदैव रतन निकले, फूल निकले जो दूसरों को सुख दे, दूसरों की दुआएं मिले, कांटा नहीं निकलना चाहिए। फिर बाबा ने कहा, बाबा बच्चे आपस में बहुत प्यार से रहें, पर ये ड्रामा अनुसार चलता है। किसी भी प्रकार की खामियां बच्चों में नहीं होनी चाहिए। बाप समझाते, सुधरना तो है ही। बाप कहते, मुझे बच्चों के बगैर और तो कोई पहचान ना सके। कल पहले वाले ही जो बाबा के बच्चे होंगे, कल पहले वाले भी वो धीरे धीरे निकलते रहेंगे, क्योंकि ये बिल्कुल नई बातें हैं। ये है गीता का युग, परंतु शास्त्रों में गीता इस संगम युग का ज्ञान है ही नहीं। लेकिन जब राजयोग सिखाया तो ज़रूर संगम पर आए होंगे ना बाबा। संगम पर आकर हम बच्चों को राजयोग सिखाकर शूद्र से ब्राह्मण, ब्राह्मण से देवता बनने की शिक्षा दी, परंतु किसी की बुद्धि में ये बातें आती नहीं। अभी तुम्हें ज्ञान का पूरा नशा चढ़ना चाहिए, कौन पढ़ा रहा है और क्या पढ़ा रहा है, क्या बना रहा है। तो बाबा कहते ये सीढ़ी उत्थान और पतन की बहुत अच्छी है। सीढ़ी से हमें चौरासी जन्मों का ज्ञान मिलता है।
ये ज्ञान पहले दैवी गुण भी धारण करने हैं। बाप को भी आर्डर हुआ, बाप का कुछ भी हमें आर्डर होता है सेवा के लिए तो कभी आनाकानी नहीं करनी है। ये नहीं कहना चाहिए कि मैं नहीं कर सकता हूँ। इसको कहा जाता ना फरमान वरदार बच्चा। श्रीमत मिलती है, ऐसे ऐसे करना है तो समझना चाहिए श्रीमत हमें कौन दे रहा है। श्रेष्ठ से श्रेष्ठ शिव बाबा श्रीमत दे रहे हैं, क्योंकि वो ही सदगति दाता है। दाता कभी किसी को उल्टी मत नहीं देगा, वह सदा बच्चों का कल्याणकारी है। बाप कहते मैं इनके भी बहुत जन्मों के अंत में प्रवेश करता हूँ। इनमें ही देखो लक्ष्मी आगे चली गई। ब्रह्मा बाबा के तन में शिव बाबा ने प्रवेश किया, लेकिन मम्मा ने भी इतना ऊंचा पुरुषार्थ किया जो बाबा से भी पहले उसका जन्म। लक्ष्मी तेज चली गई, आगे बढ़ गई। गायन भी है, फीमेल को आगे रखा जाता है। द्वापर से तो भाइयों का राज, और इस समय बाबा ने बहनों को आगे रखा है। पहले लक्ष्मी फिर नारायण, यथा राजा नंदी तथा प्रजा। तुमको भी ऐसा श्रेष्ठ बनना है। राधे कृष्ण जैसा, लक्ष्मी नारायण जैसा श्रेष्ठ अभी बनना है। इस समय तो सारी दुनिया में राम राज्य है, सभी कहते हैं राम राज्य चाहिए। अब है संगम। जब इन लक्ष्मी नारायण का राज्य था तो राम राज्य नहीं था, फिर चेंज कैसे होता? सतयुग में रा, राम राज्य है, लक्ष्मी नारायण का राज्य है, पर उस समय रावण होता नहीं। फिर बाद में रावण राज्य में आते हैं, फिर संगम पर बाप आकर फिर हमें सतयुगी दुनिया में ले चलने के लिए लायक बनाते हैं। तो इस समय मनुष्यों को अपनी रूहानी नॉलेज लेकर अपने जीवन को श्रेष्ठ बनाना है, क्योंकि बाप आए हैं राजयोग सिखाने। श्री कृष्ण को भी रूहानी बाप नहीं कह सकते। वैसा नहीं कहेगा हे रूहानी बच्चे। श्री कृष्ण तो सतयुग का प्रिंस है, वह संगम पर आ न सके और ऐसा कह न सके हे रूहानी बच्चे। ये भी लिखना चाहिए, रूहानी नॉलेज बाप स्पिरिचुअल नॉलेज रूहानी बच्चों को ही देते हैं। तो बाप समझाते दुनिया में सभी मनुष्य देह अभिमानी, मैं आता हूँ आकर तुम्हें आत्मिक स्वरूप का ज्ञान देता, ये कोई नहीं जानते। बाप कहते किसी को भी आत्मिक स्वरूप में टिकना नहीं आता। अब तुम बच्चों को समझाया है।
कहते भी हैं, ज्ञान, भक्ति और वैराग। जब हमें बाबा का ज्ञान मिलता, समझ आती है, फिर भक्ति से हमारा वैराग हो जाता है। ज्ञान फिर आधा कल्प चलता है, फिर भक्ति शुरू हुई। अब तुमको ज्ञान मिलता है तो भक्ति से वैराग आ जाता है। बाबा कहते, पहले पहले किसी को भी समझाओ तो अल्लाह और बे का ज्ञान दो। अल्लाह माना मैं आत्मा हूँ, बे माना वर्षा, कि मैं आत्मा शिव बाबा का बच्चा हूँ, बच्चे बाप से ही मुझे वर्षा मिलता है। पहले अल्लाह और बे, बाप तो एक निराकार है, बाप ही बैठ रचता रचना के आत्मधन का ज्ञान देते हैं। बाप का परिचय सिर्फ तुम ही दे सकते हो कि इस समय बाप कहते माँ में कम याद करो। पहले बाप का निश्चय पक्का हो जाए तब कहेंगे चौरासी जन्म लेने वाले। चक्कर को भी समझ लिया, बाप को भी समझ लिया, फिर कोई प्रश्न नहीं उठेगा, क्योंकि इसमें सारा ज्ञान आ जाता है तो फिर कोई प्रश्न नहीं उठता। अब बाबा कहते टाइम वेस्ट नहीं करना, पहले पहली बात अपने को अल्लाह आत्मा समझो। बिल्कुल सिंपल रीति और धीरे से बैठ के समझाना चाहिए। जो देही मानी होंगे वे अच्छा समझा नहीं सकेंगे। बड़े बड़े म्यूज़ियम आदि समझाने वाले को मदद देनी पड़ती है, क्योंकि म्यूज़ियम बनते हैं तो हमें जाकर सेवा में मदद करनी पड़ती। थोड़े रोज़ अपना सेंटर छोड़ जाकर मदद देनी है। पिछाड़ी में सेंटर पर किसी और को बिठा दो, जो सेंटर भी चलता रहे और हमारी सेवा भी वहाँ होती रहे। तो बाबा कहते अपनी गद्दी पर बिठाने किसी को लायक बनाओ। अपनी क्लास में सेव, सेवा करते करते ऐसा कोई लायक बनाओ जो आपके पीछे सेंटर संभाल सके। तो बाबा कहते महारथी ब्राह्मणी उनको कहा जाता है जो झट सेवा का चांस मिला और गए। तुम बच्चे जितना बाप को याद करेंगे उतना बाबा की याद स्वतः ही आएगी। बाबा की याद से ही पाप कर्म भस्म होंगे। फिर बाबा कहते हैं मुरली भी रोज़ ज़रूर पढ़नी या सुननी है। अगर मुरली नहीं पढ़ी तो गया, एब्सेंट हो गया।
मुरली नहीं सुनी या नहीं पढ़ी तो बाबा के घर में एबसेंट हो गए। तुम बच्चों को सारे विश्व पर घिराव डालना है, माना सारे विश्व को बाबा का संदेश देना है। तुम सारे विश्व की सेवा करते हो। पति दुनिया को पावन बनाना, ये घिराव डालना है। सभी को मुक्ति, जीवन मुक्ति धाम का रास्ता बताना है। सभी को दुखों से छुड़ाना है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रीत मात पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते बाबा, गुड मॉर्निंग। सदा रहो हंसते हंसते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, कितनी हमारी आंख खोलकर हमें समझदार बना रहे हैं। अब है धारणा के लिए मुख्य सार। बाबा कहते बहुत मीठे शांत अति मीठे स्वभाव का बनना है। बहुत मीठे शांत अति मीठे स्वभाव का बनना है। कभी भी क्रोध नहीं करना है। अपनी आंखों की बहुत बहुत सिविल बनाना है। दूसरा है बाबा जो हुक्म करे उसे फौरन मानना है। सारे विश्व को पति से पावन बनाने की सेवा करनी है, अर्थात घेराव डालना है। अब है वरदान, अपने महत्व व कर्तव्य को जानने वाले सदा जागती ज्योत भव। अपने महत्व व कर्तव्य को जानने वाले सदा जागती ज्योत भव। आप बच्चे जग की ज्योति हो। आपके परिवर्तन से विश्व का परिवर्तन होना है। इसलिए बीती को बीती कर अपने महत्व कर्तव्य को जान सदा जागती ज्योत बनो। सदा आत्मिक ज्योति जगती रहे और बीती बातों को बिंदी लगाते जाओ। आप सेकंड में सौ परिवर्तन से विश्व परिवर्तन कर सकते हो। सिर्फ प्रैक्टिस करो। अभी अभी कर्म योगी, अभी अभी कर्मातीत स्टेज। अभी अभी कर्म करने के लिए हम कर्म इंद्रियों से कार्य कर रहे हैं। फिर अभी अभी अव्यक्त फरिश्ता बन बाबा के पास सूक्ष्म वतन में।
जैसे आपकी रचना कछुआ है, सेकंड में सब समेट लेता है, ऐसे हम मास्टर रचयिता समेटने की शक्ति के आधार से सेकंड में सर्व संकल्पों को समेट कर एक स्थिति में स्थित हो जाओ। स्लोगन है, लवलीन स्थिति का अनुभव करने के लिए समृति विसमृति का युद्ध समाप्त करो। मैं कभी याद किया, कभी भूल गए। अगर हम बाबा के प्यार में खोए रहने का अभ्यास करते हैं तो समृति विसमृति के युद्ध खत्म करो। आज का सम्मान है, मैं सदा जागती जोत हूँ। हर समय आत्मिक दीपक जला रहे, हमारे द्वारा अनेक आत्माओं को वाइब्रेशन मिलते रहे ताकि वो भी अपना जीवन बनाए।
ओम शांति। आज की अव्यक्त मुरली जरूर सुने। उसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स को टच करें।